नमस्कार दोस्तों, aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs के सीरीज में मई महीने के पार्ट टू में आठ से पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस तक के Current Affairs के सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, रियल टाइम में और डिटेल्स Current Affairs की जानकारी के लिए आप मेरे साथ टेलीग्राम पर एट द रेट aryashaala में जुड़े रह सकते हैं। और दोस्तों, आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्राप्त होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत और भूटान के बीच पांचवीं संयुक्त सीमा शुल्क समूह की बैठक का आयोजन हाल में कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है लेह में। नेक्स्ट, पंजाब में अभ्यास गगन स्ट्राइक टू का आयोजन हाल में कहाँ किया गया, किसके द्वारा किया गया है? तो इसका उपरोक्त दोनों हो जाएगा, भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना, इन दोनों के द्वारा किया गया है। इसके साथ याद रखना है राजस्थान के जैसलमेर में, राजस्थान के जैसलमेर में वायु शक्ति का आयोजन हाल ही में किया गया था इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। भारत शक्ति नामक एक tri service exercise, tri service exercise करने का मतलब यह होता है कि जिसमें आर्मी, एयरफोर्स और नेवी तीनों पार्टिसिपेट करता है, तो इसका आयोजन पोखरण में किया गया था। इसी प्रकार से एयरफोर्स के द्वारा ही गगन शक्ति और तरंग शक्ति नामक एक्सरसाइज का आयोजन भी किया गया है। नेक्स्ट, उत्तराखंड के नैनीताल के जंगलों में लगी आग को बुझाने के लिए किसने एक ऑपरेशन के तहत बॉम्बे बकेट का प्रयोग किया, जिसमें पास के भीमताल झील से पानी लेकर जंगलों के ऊपर छिड़का गया? तो ये भारतीय वायुसेना के द्वारा यह किया गया था। तो इसमें जानकारी क्या क्या लेनी है, बॉम्बे बकेट के बारे में याद रखना है, भीमताल झील के बारे में याद रखना है, नैनीताल उत्तराखंड में है। तो क्या हुआ है, पहले देखते हैं बॉम्बे बकेट क्या होता है। तो बॉम्बे बकेट क्या होता है कि इसमें एक हेलीकॉप्टर का प्रयोग किया जाता है और उस हेलीकॉप्टर में एक बकेट बंधा हुआ होता है, और ये जो बकेट बंधा हुआ होता है तो पास में कोई झील या फिर नदी या फिर कोई भी जगह जहाँ पे पानी उपलब्ध हो तो वहाँ से पानी निकाल निकाल कर और जो जंगल में आग लगे होते हैं उसके ऊपर छिड़का जाता है। तो यह किया गया है वायु से, भारतीय वायुसेना के द्वारा। तो नैनीताल के निकट <clears throat> भीमताल झील है, यह भी याद रखना है। भीमताल झील कहाँ पे है? तो ये उत्तराखंड के नैनीताल के निकट में है, तो यहीं से पानी लेकर छिड़का गया था। नेक्स्ट, हाल में रन फॉर विकसित भारत का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये नई दिल्ली में किया गया है, खास करके भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया गया है इसका आयोजन। नेक्स्ट, पहली बार केरल में वेस्ट नाइल बुखार के कारण एक मौत देखी गई। यह किस मच्छर के काटने से फैलता है? तो ये जो फैलता है एक क्यूलेक्स के काटने, क्यूलेक्स नामक मच्छर के काटने से फैलता है वेस्ट नाइल बुखार, और इससे पहली मौत जो देखी गई है यह केरल में देखी गई है। एनोफिलिस, मादा एनोफिलिस मच्छर के काटने से मलेरिया होता है और एडिस मच्छर के काटने से डेंगू बुखार होता है। नेक्स्ट, यूनाइटेड नेशन माइग्रेशन एजेंसी की हाल की वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट 2024 के अनुसार एक सौ ग्यारह दशमलव एक दो बिलियन डॉलर रेमिटेंस के साथ किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो ये अपने देश भारत के द्वारा प्राप्त किया गया है। तो जानकारी क्या क्या मिलती है? वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट यह किसके द्वारा जारी की जाती है? तो ये की जाती है यूनाइटेड नेशन माइग्रेशन एजेंसी के द्वारा। अब इसमें रेमिटेंस, रेमिटेंस क्या होता है? तो जब किसी देश के लोग दूसरे देशों में काम करते हैं तो दूसरे देश में जब काम करते हैं तो वहाँ से पैसे कमाते हैं और अपने देश को वापस भेजते हैं। तो यही जो पैसा भेजा जाता है इसी को रेमिटेंस कहा जाता है। तो ऐसा मान देखा गया है कि भारत में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस की प्राप्ति हुई है, दूसरे स्थान पर मैक्सिको और तीसरे स्थान पर चीन रहा है। अब भारत में जो रेमिटेंस की प्राप्ति हुई है तो सबसे ज़्यादा प्राप्त हुई है संयुक्त अरब अमीरात से, दूसरे नंबर पर अमेरिका से और तीसरे नंबर पर सऊदी अरब से। तो इसे भी ध्यान रखा जा सकता है। नेक्स्ट, किस देश के मन्नार और पुनेरीन में पवन ऊर्जा स्टेशनों के निर्माण तथा उस देश के साथ 20 वर्षों तक बिजली खरीदने के लिए समझौता की गई है? तो ये की गई है श्रीलंका के साथ। तो याद रखना है श्रीलंका में दो जगह है, मन्नार और पुनेरीन। वहाँ पे अदानी के द्वारा पवन ऊर्जा स्टेशनों का निर्माण किया गया है और उस देश को से बिजली खरीदने के लिए समझौता किया गया है 20 सालों तक। नेक्स्ट, जॉन स्वाइनी, जॉन स्वाइनी हाल में किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो जॉन स्वाइनी हाल ही में स्कॉटलैंड के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। पनामा के नए राष्ट्रपति बने हैं जोस राउल मोनिलो। सोलोमन द्वीप के नए प्रधानमंत्री बने हैं जेरेमिया मानेले। इंडोनेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं प्रोबोवो सुबियांतो। नेक्स्ट, किस देश की कंपनी ह्यूल्मपल्स ने मोमबत्ती द्वारा संचालित रॉकेट का सफल परीक्षण किया है? तो ये किया गया है जर्मनी के द्वारा। तो याद रखना है ह्यूल्म, ह्यूल्मपल्स ये जर्मनी की कंपनी है और इसने मोमबत्ती के द्वारा संचालित रॉकेट का सफल परीक्षण किया है। Next, global energy think tank Ember की हाल की रिपोर्ट के अनुसार सौर ऊर्जा उत्पादन के मामले में किसने 2015 में नौवें स्थान से बढ़कर 2023 में तीसरा स्थान प्राप्त किया है? तो ये अपने देश भारत के द्वारा प्राप्त किया गया है। तो याद रखना है ग्लोबल एनर्जी थिंक टैंक जिसका नाम है एम्बर, उसकी हाल की एक रिपोर्ट के अनुसार सौर ऊर्जा के उत्पादन के मामले में जहां भारत 2015 में नौवें स्थान पर था तो उससे बढ़कर अभी 2023 में तीसरे स्थान पर पहुंच गया है।
और ये जापान को पीछे छोड़ा है, जापान चौथा स्थान पर चला गया है। नेक्स्ट, जंगलों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए किस राज्य ने पिरुल लाओ पैसे पाओ अभियान की शुरुआत की है? तो ये उत्तराखंड के द्वारा शुरू की है। तो अभी जो ऊपर क्वेश्चन एक बताया गया था कि उत्तराखंड के जंगलों में आग लगी थी, तो उसमें क्या होता है कि ऐसा देखा जाता है कि जो जंगल में आग लग जाते हैं तो उसमें जो पत्ते, सूखे लकड़ियाँ जो पड़े रहती है, तो उसके कारण जंगल में जो आग है बहुत तेज़ी से फैलते हैं, तो उसी को पिरूल कहा जाता है। तो यही है कि पिरूल लाओ और पैसे पाओ, यानी कि जंगल से जो पिरूल निकाल कर लाएगा तो उन्हें पैसे दिए जाएंगे। यही योजना है उत्तराखंड सरकार की। नेक्स्ट, हेलने हेनले एंड पार्टनर्स की हाल की वर्ल्ड्स वेल्दिएस्ट सिटीज रिपोर्ट 2024 में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें पहला स्थान प्राप्त किया गया है न्यूयॉर्क के द्वारा, दूसरे स्थान पर है द बे एरिया, ये दोनों अमेरिका का जगह है, इस पहला स्थान और ये दूसरा स्थान प्राप्त किया है। तीसरे स्थान पर टोक्यो, चौथा सिंगापुर, पांचवा लंदन। भारत में दो स्थान को शामिल किया गया है, मुंबई चौबीसवां स्थान पर है और नई दिल्ली सैंतीसवां स्थान पर रहा है, सबसे अमीर सिटी जो है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र के अध्याय सात, जिसमें सैनिकों को उप पारंपरिक परिदृश्य परिदृश्यों में मल्टी डोमेन संचालन में क्षमताओं को बढ़ाने के उद्देश्य से भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास शक्ति का आयोजन मेघालय के उमरोई में किया गया है? तो ये किया गया फ्रांस के साथ। अब इसमें क्या क्या जानकारी मिलती है इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये जानना है कि सैन्य अभ्यास शक्ति, सैन्य अभ्यास यानी कि भारतीय थल सेना, यानी कि थल सेना का अभ्यास है ये शक्ति, इसका आयोजन भारत और फ्रांस के बीच की जाती है। यह कहाँ किया गया इस बार? तो मेघालय के उमरोई में किया गया है। ये भी इम्पोर्टेंट है। अब ये पूछा जा सकता है, कभी-कभी पूछा जाता है कि ये किस नियम के तहत किया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र का जो संयुक्त राष्ट्र के कुछ नियम है, तो इसका अध्याय सात जिसमें यह कहा गया है कि सैनिकों को उप पारंपरिक परिदृश्यों में मल्टी डोमेन संचालन में क्षमताओं को बढ़ाने के उद्देश्य से किया जाता है। ये ये भारत और फ्रांस के बीच किया गया। भारत और थाईलैंड इसके बीच हाल ही में एक एक्सरसाइज किया गया है, उसका ध्यान नहीं आ रहा है क्या किया गया। दूसरा इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के बीच, भारत और इंडोनेशिया के बीच हाल ही में समुद्र शक्ति नामक अभ्यास का आयोजन किया गया है। भारत और जापान के बीच जिनमेक्स नामक अभ्यास का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट, मिस टीन यूएसए 2023 ने अपना खिताब छोड़ दिया, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है उमा सोफिया। इसी प्रकार से नोरगलिया, नोरगलिया बोईगट, यह मिस यूएसए 2023 बनी थी और इसने भी अपना खिताब वापस कर दिया था, तो इसके कारण ये लोग चर्चा में हैं। कॉलिन मुनरो, ये थोड़ा अलग से क्वेश्चन है, याद रखना है। कॉलिन मुनरो जो है वो न्यूजीलैंड की क्रिकेटर है और इसने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है। नेक्स्ट, मोहम्मद इदरीस डेली डेबी इटनो कहाँ के राष्ट्रपति का चुनाव जीता? तो ये चाड के राष्ट्रपति का चुनाव जीते हैं Mohamed Idriss Deby Itno. Senegal, Senegal के नए राष्ट्रपति बने हैं ब्रिसरो दिमोफे। कांगो के नए प्रधानमंत्री बने हैं जुलित, जुडिथ सयामा तालुको। कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने शेख अहमद अब्दुल्ला अल। तो इन सब के बारे में भी याद रखें। एक इम्पोर्टेंट है, पूछा जा सकता है रूस के बारे में। रूस में हाल ही में नए प्रधानमंत्री हैं बने हैं और उनका नाम है मिखाइल मिशुस्तिन। नेक्स्ट, आठ दशक पहले द्वितीय विश्व युद्ध के समय जापान द्वारा भारत और पूर्वोत्तर में प्रवेश के समय स्थानीय लोगों के साथ हुए युद्ध की याद में जापान ने कहा एक शांति स्मारक और इको पार्क की स्थापना की घोषणा की है। तो ये नागालैंड के कोहिमा में बनाया जाएगा। तो क्या हुआ था आठ दशक पहले, यानी कि आज़ादी से पहले जब जापान के द्वारा भारत पर आक्रमण किया गया था, तो उस समय क्या हुआ था कि नॉर्थ ईस्ट के बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो उसी की याद में एक शांति स्मारक और इको पार्क की स्थापना नागालैंड में की जा रही है जापान के द्वारा। अरुणाचल प्रदेश के बारे में भी याद रखना है। जब द्वितीय विश्व युद्ध के समय में क्या हुआ था, जो युद्ध हुआ था, तो उसी की याद में hump world war two museum का स्थापना किया गया था अरुणाचल प्रदेश में। त्रिपुरा के बारे में याद रखना है, महाराजा वीर विक्रम की पाँच फीट ऊंची ब्रॉन्ज की प्रतिमा का अनावरण प्रधानमंत्री के द्वारा हाल ही में किया गया है।
नेक्स्ट, स्टार्टअप क्लाइंब वर्क ने कहा विश्व का सबसे बड़ा वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड निकलने वाला प्लांट लगाया है। तो ये लगाया गया है आइसलैंड में। तो याद रखना है स्टार्टअप जिसका नाम है क्लाइम वर्क, इसने वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को निकालने के लिए एक बहुत बड़ा प्लांट लगाया है आइसलैंड में। नेक्स्ट, किस राज्य में स्थित सोनाई रूपाई वन्यजीव अभ्यारण्य में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट और फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 के खिलाफ निर्माण कार्य के आदेश के विरोध में एनजीटी ने जवाब मांगा है? तो ये मांगा गया है असम के, असम से। तो ये भी जानकारी मिलती है असम में है सोनाई रूपाई वन्यजीव अभ्यारण्य, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल में किस देश के विदेश मंत्री मूसा जमीर भारत की यात्रा पर है? तो मूसा जमीर ये मालदीव के विदेश मंत्री, अभी आपको पता है मालदीव और भारत के बीच रिलेशन बहुत ख़राब हुए, तो कुछ सुधार करने के उद्देश्य से मालदीव के विदेश मंत्री मूसा जमीर भारत की यात्रा पर हाल ही में आए थे। याद रखना है यूक्रेन के बारे में, तो यूक्रेन की संसद ने कैदियों को सेना में भर्ती होने के लिए एक विधेयक पारित किया है। तो याद रखना है इसके बारे में, यूक्रेन, यूक्रेन में कैदियों को सेना में भर्ती होने के लिए एक नियम बनाया गया है। नेक्स्ट, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय अर्थात एमएसडीई ने ड्रोन दीदी योजना के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये महिंद्रा के साथ किया है ड्रोन दीदी के लिए। नेक्स्ट, किस राज्य की मंजूसा और गोंड शैली कला के साथ कुछ अन्य राज्यों के जीवंत लोक और आदिवासी कला परंपराओं को प्रदर्शित करने के उद्देश्य से स्वदेश नामक एक प्रदर्शनी का आयोजन दुबई में किया गया है? तो ये दोनों यानी कि मंजूसा और गोंड शैली ये बिहार की पारंपरिक कला है और इसी प्रकार से कुछ अन्य राज्यों के जीवंत लोक और आदिवासी कलाओं के परंपराओं को प्रदर्शित करने के लिए स्वदेश, ठीक है, याद रखना है स्वदेश, स्वदेश नामक एक प्रदर्शनी का आयोजन दुबई में किया गया है। तो याद रखना है स्वदेश नामक प्रदर्शनी दुबई में आयोजित की गई है। इसमें बिहार, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और केरल के कलाकारों ने भाग लिया है। तो बिहार का मंजूसा और गोंड शैली को प्रदर्शित किया जाएगा। इसके साथ याद रखना है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की वर्ली आदिवासी कला, तमिलनाडु की कोलम कलाकृति और केरल की भित्ति कला, इन सबको प्रदर्शित किया जाएगा। Next, Reserve Bank of India ने किन्हें हाल में कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त किया गया है आर लक्ष्मीकांत राव को।
दिलीप सिंघानी, इनके बारे में याद रखना है, इन्हें हाल ही में इफ्को का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। टी रविशंकर, इन्हें हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर डिप्टी गवर्नर के कार्यकाल को एक साल बढ़ाया गया है। और प्रतिमा सिंह, इन्हें हाल ही में डीपीआईआईटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने किन्हें डोप टेस्ट में नौ भाग लेने के कारण 31 दिसंबर 2024 तक के लिए निलंबित कर दिया गया। तो बजरंग पुनिया को निलंबित कर दिया गया। अभी पता है वर्ल्ड जो भारत का रेसलिंग है उसमें बहुत सारे विवाद चल रहे हैं, तो उसी के क्रम में ऐसा देखा गया है। अमन सहरावत का नाम भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले एकमात्र खिलाड़ी बने भारत की तरफ से अमन सहरावत, तो इनका नाम भी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस बार के लिए। नेक्स्ट, किसने पहली बार महिलाओं के खिलाफ नियम को अपनाया है? तो ये अपनाया गया है यूरोपियन यूनियन के द्वारा महिलाओं के खिलाफ नियम। नेक्स्ट, कैटफिश की एक नई प्रजाति ग्लिप्टोथोरेक्स पुनिया पुनिया बरताई पुनिया ब्रताई हाल में कहाँ पाई गई है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में देखी गई है। ग्लिप्टोथोरेक्स पुनिया बरताई ये कैटफिश की एक प्रजाति है। नेक्स्ट, किस देश में स्थित पायरिन पर्वत चीनी राष्ट्रपति की या, यात्रा के कारण चर्चा में आ गई है? तो ये जो है एक और दो यानी कि स्पेन और फ्रांस की सीमा पर है। तो वहीं पे अभी चीनी राष्ट्रपति ने यात्रा की थी, तो याद रखना है पायरेन पायरेनिस पर्वत। पायरेनिस पर्वत क्या है? तो इन दोनों देशों की सीमा है। नेक्स्ट, बीजिंग के चांग सिक्स अंतरिक्ष मिशन के भाग के रूप में किसने अपना पहला चंद्र मिशन क्यूब कमार को लॉन्च किया है? तो यह पाकिस्तान के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो याद रखना है आई क्यूब कमार एक चंद्र मिशन है, किसका है? पाकिस्तान का है। और ये पा, पा, चीन के चीन की मदद से चीन का एक जो अंतरिक्ष मिशन है चांग सिक्स, उसी के साथ इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, राजनीतिक और आधिकारिक पासपोर्ट के लिए भारत ने किस देश के साथ वीजा मुक्त समझौता किया है? तो यह माल्डोवा के साथ किया गया है वीजा मुक्त समझौता, खास करके राजनीतिक और अधिकारियों के पासपोर्ट के लिए। नेक्स्ट, ब्यूरो वेरिटास सर्टिफिकेशन द्वारा प्राइवेट इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम अर्थात पी I am S अर्थात गोपनीयता सूचना प्रबंधन प्रणाली मानक I S O two seven seven zero one प्राप्त करने वाला विश्व का विश्व की पहली कंपनी कौन बनी है? तो ये बनी है इन्फोसिस। तो याद रखना है, जैसे बहुत सारे कंपनी को, स्थान को I S O certification दिया जाता है, तो पहली बार इस प्रकार की I S O certification दी गई है इन्फोसिस को ब्यूरो वेरिटास सर्टिफिकेशन के द्वारा प्राइवेसी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम अर्थात गोपनीयता सूचना प्रबंधन प्रणाली के लिए। नेक्स्ट, हाल में जेवलिन थ्रो के दोहा डायमंड लीग में 2024 में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो ये जीता गया जैकब वर्ल्डेज के द्वारा, जैकब वाडलेज के द्वारा। नीरज चोपड़ा इसमें सिल्वर मेडल प्राप्त किए हैं और भारत के ही किशोर जेना, इन्होंने नौवां स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट, नेपाल के पर्वतारोही कामी रीता शेरपा ने रिकॉर्ड कितनी बार हिमालय पर चढ़कर फिर से एक नया रिकॉर्ड बनाया है? तो उनतीसवीं बार हाल ही में हिमालय पर चढ़ी थी। नेक्स्ट, एवरेस्ट पे चढ़ी थी। नेक्स्ट, हाल में आयोजित हॉकी का सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी किसने जीती? तो ये जीता गया है जापान के द्वारा पाकिस्तान को हराकर और इसका आयोजन मलेशिया में किया गया था। नेक्स्ट, केंद्र सरकार की वाइब्रेंट विलेज, केंद्र सरकार की वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जिसमें देश के सीमावर्ती राज्यों में आवाती आवासिक प्रवासन को रोकने का प्रोग्राम है, के तहत राज्यों में चीन सीमा पर सड़क निर्माण पर दो करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर खर्च करने की प्लानिंग की है। किस राज्य में? तो ये की गई है सिक्किम और उत्तराखंड में। तो इसमें बहुत सारी जानकारी मिलती है, याद रखना है क्या क्या है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम ये केंद्र सरकार का एक योजना है। तो क्या इसमें किया जाता है कि भारत का जो भी सीमावर्ती राज्य है, तो सीमावर्ती राज्य खासकर कौन सा, जो पहाड़ी इलाके में, जो खास करके चीन से सीमा शेयर करता है, तो वहाँ पे जो लोग रहते हैं तो उस जगह को छोड़कर दूसरे जगह न, यानी कि उनके प्रवासन को रोकने के उद्देश्य से वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम चलाया गया है। तो वहाँ पे क्या गया है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की बात की गई है। तो इसे हाल में वहाँ पर सड़क निर्माण के लिए दो करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर से खर्च करने की योजना भारत सरकार ने बनाई है।
नेक्स्ट, ईदासीसा नोंगरांग किस राज्य की पहली महिला डीजीपी बनी है? तो ये मेघालय की पहली महिला डीजीपी बनी है। नेक्स्ट, विश्व स्वास्थ्य संगठन की मुख्य वैज्ञानिक जिन्हें कनाडा स्थित मैकगिल विश्वविद्यालय के मानद उपाधि से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। तो ये किया गया सौम्य सौम्या स्वामीनाथन को, सौम्या स्वामीनाथन को जो कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की मुख्य वैज्ञानिक है, उन्हें कनाडा स्थित मैकगिल विश्वविद्यालय द्वारा मानद उपाधि से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट, केंद्रीय बंदरगाह मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हाल में किस देश की यात्रा पर गए जहां शाहिद बेहिश्ती पोर्ट टर्मिनल चाबहार के विकास के लिए 10 वर्षों का दीर्घकालीन अनुबंध पर हस्ताक्षर किया गया? तो ये ईरान, इसका आंसर हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है। ईरान के चाबहार में भारत के द्वारा एक पोर्ट विकसित किया गया है जिसका नाम है शाहिद बेहिश्ती पोर्ट टर्मिनस। तो ये कहाँ है? चाबहार। कहाँ है? ईरान में। तो इसी के लिए 10 वर्षों का दीर्घकालीन अनुबंध किया गया है। और इसमें याद रखना है म्यांमार में, म्यांमार में भारत के द्वारा विकसित ही सितवे पोर्ट है। तो याद रखना है सितवे पोर्ट म्यांमार में। अगालेगा द्वीप पर एयर एयर स्ट्रिप का निर्माण किया गया भारत के द्वारा। तो याद रखना है अगालेगा द्वीप कहाँ है? तो ये मॉरिशस में है और यहीं पे एयर स्ट्रिप का निर्माण किया गया है। और श्रीलंका, श्रीलंका में अदानी के द्वारा एक पोर्ट विकसित किया गया है और इसे अमेरिका ने फंडिंग किया है। Next, senior national wrestling championship 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये मुंबई में किया गया है। Next, think tank global trade research initiative अर्थात जी टी आर आई की हाल की रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 2024 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन बना? तो ये बना है चीन। नेक्स्ट, 18.41 मीटर का शॉट पुट फेंककर किसने नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया गया आभा खटुआ के द्वारा। इससे पहले ये रिकॉर्ड जो था मनप्रीत कौर के पास था, इनके द्वारा 18.06 मीटर का रिकॉर्ड था।
अमन सहरावत। ऊपर बताया गया कुश्ती के लिए भारत की तरफ से क्वालिफाई करने वाले एकमात्र खिलाड़ी बने हैं अमन सेहरावत। नेक्स्ट, चंद्रमा पर पहली बार लूनर रेलवे सिस्टम 2030 तक पूरा करने की घोषणा की है, जो चंद्रमा से मंगल तक की पहल और रोबोटिक लूनर सरफेस ऑपरेशंस 2 अर्थात R L S O two mission का हिस्सा है। तो ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये जो किया गया है ये नासा के द्वारा किया गया है। तो इसमें याद रखना है R L S O two ये क्या है? रोबोटिक लूनर सरफेस ऑपरेशन, ये किसका है? नासा का है। इसी के तहत क्या किया गया है? चंद्रमा पर एक रेलवे सिस्टम का विकास करने की घोषणा की है 2030 तक। नेक्स्ट, कौन भारत के पचासी में ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो चेस ग्रैंड मास्टर बन गए पचासी में और इनका नाम है पी श्याम निखिल। डी गुकेश, इनके बारे में याद रखना है, ये सबसे कम उम्र के चेस ग्रैंड मास्टर हैं जिन्होंने कैंडिडेट्स खिताब जीता है। पचासी में बनी है पी श्याम निखिल, चौरासी में थी वैशाली रमेश बाबू। आदित्य सामंत जो है वो तिरासी में नंबर के ग्रैंड मास्टर थे। नेक्स्ट, किस देश में रिक स्लेमैन को सुअर की किडनी लगाई गई थी जिनका हाल में निधन हो गया है? तो ये अमेरिका के थे, तो ये नाम याद रखना है रिक स्लेमैन। कुछ महीने पहले चर्चा में, बहुत चर्चा में ये थे। रिक स्लेमैन अमेरिका के एक व्यक्ति हैं, उनके शरीर में सुअर की किडनी लगाई गई थी, लेकिन बासठ वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई, निधन हो गया। ऐसा देखा गया कि ये किडनी के कारण नहीं हुआ है, दूसरे बीमारी के कारण हुआ है, लेकिन फिर भी ये चर्चा में आ गया है, तो याद रखना है रिक सोलेमन के बारे में। इसके साथ ये सेट समाप्त होता है। उम्मीद है ये सेट आपके लिए उपयोगी हो। कोशिश करके दो तीन बार करके सेट को सुने ताकि अधिक से अधिक जानकारी आपको मिल सके। Thank you.